राजस्थान विधानसभा चुनाव की ये कैसी तस्वीर है कि जनता यहाँ पर विधानसभा चुनाव का बहिष्कार कर रही है। क्या जनता ये समझ चुकी है कि झूठे वायदों पर वोट नहीं करना है? क्या जनता चुनाव आयोग से यहाँ पर सवाल का जवाब मांगना चाहती है कि हर बार झूठे वायदे किए जाते हैं, बड़े-बड़े पोस्टर लगाए जाते हैं और यहाँ पर झूठे वायदों में जनता को फंसाया जाता है, लेकिन इस बार जनता वोट नहीं करेगी। क्या यही कारण है कि जनता अब खुद का बड़ा पोस्टर लगाने के बाद यहाँ पर इस बात को कहती हुई नजर आई है कि अब चुनाव प्रचार नहीं होगा, अब चुनाव मतदान नहीं होगा, हम मतदान और चुनाव का बहिष्कार करते हैं। ये तस्वीर जैसे ही सामने आती है तो ऐसा लग रहा है कि अब जनता समझदार हो गई है और जनता यहाँ पर सरकार को आईना दिखाना चाहती है और चुनाव आयोग को भी आईना दिखाना चाहती है कि आपको अब सरकारों पर भी कार्रवाई करनी पड़ेगी, उनके झूठ पर जो है यहाँ पर फैसला लेना पड़ेगा कि झूठ पर वोट लेना पाप है। और यहाँ पर जनता ने ये सबक सिखा दिया पोस्टर के माध्यम से चुनाव का बहिष्कार करते हुए।
कब तक करोगे झूठे वायदे, जनता को मूर्ख बनाते? नमस्कार, आपके साथ मैं हूं ऋतिक सविता। स्वागत है आपका next9political byte के खास प्रोग्राम खबरों पर खेला पर। क्या खबरों पर खेला में मीडिया कभी आपको बताएगी कि ऐसे, अ, कौन सी जगह है, ऐसे कौन से लोग हैं, या हर राज्य में ऐसी कौन सी जनता, एक विशेष वर्ग है जो वोट ही नहीं डालती है? क्या कभी आपको ये बताएगी गोदी मीडिया कि 33%, 60%, 65% ही वोटिंग क्यों हो पाती है? कभी मीडिया आपको बताए, बताएगी कि आखिर 100 में से 99% वोटिंग क्यों नहीं होती है? क्या मतदान आईडी कार्ड नहीं बने हैं? क्या यहाँ पर आधार कार्ड नहीं है? या फिर जो लोग हैं, अ, जो वोट डाल सकते हैं उनको वंचित रखा गया है, या फिर उनको देश के नागरिक के तौर पर गिना ही नहीं जाता है? ये बातें इसलिए हम कर रहे हैं क्योंकि चुनाव जब आते हैं तो हमेशा निष्कर्ष की बात और परिणाम की बात करते हैं। आज हम बात कर रहे हैं 5 राज्यों के विधानसभा चुनाव को लेकर, और इसके साथ साथ यहाँ पर एक रिपोर्ट भी आई है लाडपुरा विधानसभा क्षेत्र से, उस पर भी हम चर्चा करेंगे। लेकिन दर्शकों, पहले आपको ये बता देते हैं कि जो 5 राज्यों के चुनाव हैं जो लगातार जारी हैं, 25 नवंबर को राजस्थान में भी होना है, इसका जब रिजल्ट डाउन होता है, जब रिजल्ट डाउन की हम बात करते हैं तो हम लोग ये देखते हैं कि डाउन इसलिए होता है क्योंकि वोटिंग कम हुई है। यानी कि जब वोटों का अंतर देखा जाता है तो 5 वोट, 10 वोट, 15 वोट से ही जो है कई बार विधायक हार जाते हैं, जीत जाते हैं। लेकिन दर्शकों, क्या इसका आंकड़ा चुनाव आयोग कभी प्रेषित कर पाएगा, कभी छाप पाएगा, कभी प्रेस कॉन्फ्रेंस के सामने जनता के सामने रख पाएगा? क्योंकि ये बहुत बड़ा मुद्दा है देश का कि आखिर हमारे देश, भारत देश में जो सबसे बड़ा लोकतंत्र है, जिसका संविधान सबसे बड़ा संविधान है, जिसके संविधान को पढ़ने के बाद कई सारे लोग उससे सीखते हैं, समझते हैं, कई सारे नियम कानून बदल भी देते हैं, आज उसी संविधान पर आंच और उसी लोकतंत्र पर आंच और सवाल इसलिए उठ रहे हैं क्योंकि जनता ही रुचि नहीं है वोट डालने में। जनता आखिर क्यों नहीं डालती है वोट, ये सबसे बड़ा सवाल है। और ये मुद्दा आज मीडिया से गायब है। आज मीडिया ने इस मुद्दे को उठाने का काम नहीं लिया है। मीडिया किस मुद्दे को उठाएगी मैं बता देता हूं। मीडिया मुद्दा उठाएगी कि राजस्थान में बार पलटवार क्यों चल रहा है। मुद्दा मीडिया उठाएगी कि मोदी का बार, खड़गे का पलटवार, राहुल का तंज। ये उठाएगी कि मोदी ने, गहलोत ने जनता को दंगाइयों के हवाले कर दिया, ये मोदी बोल रहे हैं, तो ये क्या हो गया, मोदी का बार। खड़गे का पलटवार, प्रधानमंत्री मोदी सिर्फ कांग्रेस को गाली देते रहते हैं, ये क्या हो गया, ये मल्लिकार्जुन खड़गे ने जो है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर वार कर दिया, पलटवार कर दिया। अब राहुल तंज कस रहे हैं, देश में एक और जाति है, वह है अडानी अंबानी की। यानी कि मीडिया को सिर्फ इतना फर्क पड़ता है कि उनका रेवेन्यू कहां से आएगा, उनकी टीआरपी कहां से बढ़ेगी। लेकिन सबसे बड़ा मुद्दा यह है, जो हम चुनाव कहते हैं कि चुनाव हमारे लिए एक पर्व है, एक त्योहार है, उस त्योहार पर कभी भी मंथन नहीं किया जाता है। कभी एक स्लग डाल के लिख दे मीडिया कि त्योहार का मंथन। आइए हम जानते हैं क्यों जनता क्यों नहीं करती है सरकार का अभिनंदन, कभी नहीं सुनेंगे आप। क्यों? क्योंकि आपको पता है कि अगर इस मुद्दे पर बात कर ली तो जो मीडिया को हर साल करोड़ों रुपए जाता है वो रुपए जाना बंद हो जाएगा, और फिर मीडिया, गोदी मीडिया, समझ रहे हो ना आप, गोदी मीडिया जो टैग लग गया वो खत्म हो जाएगा। लेकिन आपको एक रिपोर्ट बताते हैं कि लाडपुरा विधानसभा क्षेत्र बोरखेड़ा स्थित मोती नगर कॉलोनी के गेट पर लोगों ने बैनर लगा दिया। इस पर लिखा कि यहाँ प्रत्याशियां, जो यहाँ प्रत्याशियां का आना मना है, यानी कि जो प्रत्याशी खड़े हैं चुनाव में उनका आना इस कॉलोनी में मना है। आगे क्या है, जब तक हमें सुविधाएं नहीं मिलती हम मतदान नहीं करेंगे। इसी प्रकार राजगंज मंडी, राजगंज मंडी है विधानसभा क्षेत्र के मंदरगढ़ गांव के लोग भी मूलभूत सुविधाओं से वंचित हैं। और ये खबर जो कोटा, कोटा से है, सुविधाएं नहीं मिली तो वोट नहीं देंगे, और लोगों ने बड़े-बड़े पोस्टर लगा दिए। यानी कि अब जनता समझ चुकी है, जनता जान चुकी है कि अगर हमें सरकार से काम करवाना है, अगर आला कमान को जमीन पर लाना है, उनकी कुर्सी से उनको उठाना है, तो हमें टिट फॉर टैट करना पड़ेगा। यानी कि अगर आप हमारे वोट का दुरुपयोग करेंगे, हमारे वोट की, वोट को आप पावर पॉलिटिक्स मानेंगे, अपनी शक्ति मानेंगे, तो ये सहन नहीं होगा। और ये जो शुरुआत कोटा में हम देख रहे हैं, लाडपुरा विधानसभा क्षेत्र में, राज, राजगंज मंडी विधानसभा क्षेत्र में, इससे पता चलता है कि जनता जागरूक हो चुकी है। जनता भी जो है बड़े-बड़े विज्ञापन लगा सकती है और विज्ञापन पर लिख सकती है चुनाव बहिष्कार। और ये चुनाव बहिष्कार अगर लिख रही है तो इसका मतलब ये है कि आने वाले वक्त में जो 60% वोटिंग भी हम देखते हैं वो 30 और 40% में तब्दील हो जाएगी। और फिर आप समझ सकते हैं कि 30-40% जो जनता ने चुनाव सुना है उसमें अंधभक्त भी होंगे, उसमें सपोर्टर भी होंगे, उसमें कांग्रेस के भक्त भी होंगे। आप समझिए कि जब 60% तबके के लोग वोटिंग नहीं करेंगे तो कितना नुकसान देश का होगा, और देश में ऐसे नेता चुनकर आ जाएंगे जो कहीं ना कहीं देश का कबाड़ा कर देंगे। तो आप समझ सकते हैं दर्शकों की जो एक मुहिम कोटा में देखी गई, जो एक विरोध बहिष्कार किया गया चुनाव का, मतदान का, नेताओं का, उससे लगा कि अभी लोकतंत्र में ऐसी जनता जो है जीवित है, ऐसी जनता मौजूद है जो सरकार को सबक सिखा सकती है। लेकिन ये खबर आपको कोई मीडिया नहीं दिखाएगा, खबर कभी नहीं आप तक जो है पहुंचाई जाएगी, क्योंकि ये खबरों पर खेला है और खबरों पर जो खेल गया वो कहीं ना कहीं पत्रकार बन गया। लेकिन सवाल दर्शकों मेरा आपसे यही रहेगा कि क्या मीडिया ये बताएगी कि आखिर क्यों जनता ने यहां पर चुनाव बहिष्कार कर दिया। आपको बता दें कि यहाँ पर दर्शकों कई बार हम देखते हैं कि बड़े-बड़े वायदे कर दिए जाते हैं, उन वायदों में ये कहा जाता है कि हम जनता के लिए ये करेंगे, जनता के लिए वह करेंगे, लेकिन नहीं करते। एक वायदे पे हम बात कर लेते हैं, शाह की गारंटी। अमित शाह ने गारंटी दी कि सरकार बनी तो राजस्थान में दंगे नहीं होंगे। ये अमित शाह गारंटी कर रहे हैं। रिपोर्ट पढ़ के आपको बताऊंगा, उसके बाद उस पर हम विश्लेषण और चर्चा करेंगे। दर्शकों, केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने मंगलवार को नवलगढ़ के पोदार पेवेलियन में बीजेपी प्रत्याशी विक्रम सिंह चाखल, जी हां माफ कीजिएगा, विक्रम सिंह जाखल के समर्थन में चुनावी सभा को संबोधित किया। उन्होंने कांग्रेस सरकार पर निशाना साधते हुए कहा कि मैं पूरे राजस्थान में जाता हूं, लोग पूछते हैं कि बीजेपी सरकार जहां पर भी है कोई ना कोई सरकार किसी बात में नंबर वन है, मगर हमारी सरकार किसी बात में नंबर वन नहीं है। मैं उनसे कहना चाहता हूं कि आप जादूगर से अन्याय मत करो, बहुत सारी चीजों में जादूगर की सरकार नंबर वन है। ये तंज कसा है। भ्रष्टाचार, महिलाओं पर अपराध, साइबर क्राइम, क्राइम, महंगाई व पेट्रोल डीजल की कीमतों में गहलोत सरकार नंबर वन है। ये तंज कसते हुए यहाँ पर जो है अमित शाह ने जनता को लुभाने का प्रयास किया। इसके साथ साथ दर्शकों उन्होंने कहा कि गहलोत जी अब बहुत हो गया है, आपने तुष्टीकरण व वोट बैंक की राजनीति की है। उन्होंने गहलोत सरकार को उखाड़ फेंक कमल फूल की सरकार बनाने का आह्वान किया। शाह ने कहा कि कांग्रेस तुष्टीकरण की राजनीति करती है, कन्हैयालाल की दिन दहाड़े हत्या हो गई, प्रदेश में पांच साल तक कई जिलों में कौमी दंगे हुए, वोट के लिए दंगाइयों के खिलाफ कार्रवाई नहीं की गई। शाह ने लोकल मुद्दों को लेकर भी बोला। शाह ने कहा कि नवलगढ़ का कार्यक्रम बनाने वालों में बनाने वालों से मैंने पूछा था कि नवलगढ़ क्यों भेज रहे हो, तो उन्होंने कहा कि यहाँ कमल नहीं खिला है, उन्हें शायद नवलगढ़ की स्थिति मालूम नहीं है। मैं आज यहाँ गारंटी देकर जाता हूं कि इस बार यहाँ कमल खिलने वाला है और अगर कमल खिल गया तो यहाँ पर जो है अत्याचार नहीं होंगे और यहाँ पर दंगे बंद हो जाएंगे। ये अमित शाह अपनी बात को कह रहे हैं, ये गारंटी दी जाती है। और वही हम आपको बता रहे थे कि बड़े-बड़े वायदे कर दिए जाते हैं, बड़ी-बड़ी गारंटी दी जाती है, लेकिन उत्तर प्रदेश में कितने बड़े-बड़े कांड हो जाते हैं, हरियाणा में कैसे हिंसा हो जाती है, मणिपुर में कैसे हिंसा हो जाती है, महिलाओं को नंगा कर दिया जाता है, इस पर अमित शाह ने एक बार भी टिप्पणी नहीं की। तो किस आधार पर अमित शाह राजस्थान में कह रहे हैं कि महंगाई, अत्याचार और पेपर लीक में जो है हम सबसे आगे रहेंगे, सब कुछ खत्म कर देंगे और गहलोत को जो कि उनको जादूगर बोल रहे हैं उनको जो है जड़ से उखाड़ फेंक देंगे, ये गारंटी दे रहे हैं। लेकिन वही हम लोग कोटा पहुंचते तो क्या देखा हमने कि चुनाव का बहिष्कार किया गया, जनता ने पोस्टर लगा दिया और ये बता दिया कि हम मतदान ही नहीं करेंगे। तो मतदान से कब तक भागेगी जनता और क्या जनता मतदान से भागकर सही कर रही है, सरकार को सबक सिखा रही है, चुनाव आयोग को आईना दिखा रही है, ये बड़ा सवाल है। अब देखना ये पड़ेगा कि खबरों पर खेला में क्या मीडिया इस बात को दिखाएगी कि एक जगह ऐसी भी है जहां पर जनता ने भी जो है बहुत बड़े प्रचार कर दी, बहुत बड़े पोस्टर लगा दिए, उस पर लिख दिया चुनाव बहिष्कार।
आज के इस खास प्रोग्राम खबरों पर खेला बस इतना ही। देखते रहिए next nine news political byte.